बस्ट कर रहे हैं कि जो लोगों ने मिथ फैला रखे हैं, हम उनको बस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं कि DSA रेलेवेंट नहीं है।
बस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं।
आज हमने DSA के बारे में बताया कि देखो कितना रेलेवेंट है, कितने एप्लीकेशंस है।
हम्म,
और रियल में तो कोई प्रोग्रामर लिखेगा ही ये वाला कोड कि वो एक हीप बनाएगा, हैश मैप बनाएगा, उनको कुछ करेगा, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करेगा, राइट?
हाँ हाँ।
किसी ने तो करा ही होगा।
अब इतना लोगों में पेशेंस होना चाहिए ना कि वो पूरी इस वीडियो को देखें, अंत तक देखें, तो उन्हें ये कंटेंट समझ में आए कि हाँ इसमें हम क्या कहना चाह रहे हैं और डेटा स्ट्रक्चर क्यों आपको पढ़ना चाहिए कोडिंग की।
हाँ, हाँ। बिल्कुल। बिल्कुल।
और ऐसा कोई मुश्किल नहीं है, जो हम पहले डर जाते हैं ना, वो मुश्किल इसलिए लगता है क्योंकि या तो हमें टीचर सही नहीं मिला होता है या हमने सफिशिएंट प्रैक्टिस नहीं करी होती है। तो आप डरो मत, कोई भी चीज़ से घबराओ नहीं, डेटा स्ट्रक्चर भी बन जाता है, बहुत ईजी है, ऐसा कुछ नहीं है, लगातार आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है।
बिल्कुल। बिल्कुल।